नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, delhi डिस्ट्रिक्ट जो कोर्ट थे, तीस हजारी कोर्ट था, उसमें daak peon चौकीदार की जो पोस्ट निकली थी उनका जो प्रोसेस था काफ़ी फास्ट था, लेकिन किन्हीं कारणों से दोस्तों, जैसे भाई अगला पेपर लीक होने की शायद खबर आई थी या फिर कोरोना की वजह से कह लीजिए, वो भी एक कारण बन गया था उस समय, उसको पोस्टपोन कर दिया गया था। लेकिन कोरोना उसके बाद इतना हावी हुआ कि इस भर्ती की कोई खबर ही नहीं आ रही थी। देख लीजिए, अब इस भर्ती का जो एग्जाम डेट है वो आ गई है। अब आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाते देते हैं, देख लीजिए। अभी काफ़ी दिन बाद ये इसकी अपडेट आई है और काफ़ी लंबा इंतज़ार बच्चे इसके कर रहे थे। बहुत सारे कमेंट कई बार आते थे, सर इस भर्ती की कोई अपडेट है तो ज़रूर बताइए, और ये अपडेट आज की डेट में आ गई है तो आज ही हम आपके लिए ले आए हैं। देख लीजिए, यहाँ पर आप देख सकते हो तेईस तारीख, ठीक है, तेईस जुलाई आज की डेट है ये। और यहाँ पर हम आपको दिखा दें क्लियर बिल्कुल जो एग्ज़ाम है वो कब होने हैं, ये पहले यही देख लीजिए। एक अगस्त, आठ अगस्त और उनतीस अगस्त को दोस्तों ये एग्ज़ाम होने हैं। और जिनके admit card जो आने हैं वो आने हैं सत्ताईस, यानी कि अब जो जुलाई का है सत्ताईस जुलाई, इनका फिर तीन अगस्त और इनका चौबीस अगस्त, यानी कि चार पाँच दिन पहले जो वो admit card आ जाएंगे। कंप्लीट मैं आपको जल्दी से पढ़कर बता देता हूँ, ठीक है। इस जो नोटिफिकेशन में है वो ये बोला गया है कि भाई जिस भी कारण से जो है भर्ती जो पोस्टपोन हुई थी उसका शेड्यूल दोबारा से जारी कर दिया गया है इन पोस्ट के लिए, ठीक है। और पाँच दिन चार दिन पहले आपके जो हैं admit card जारी कर दिए जाएंगे। यहाँ पर भी टोटल यही बात बताई गई है जो मैंने तालिका में सारणी में आपको बता दिया कंप्लीट, ये इन्होंने बस यहाँ पर थोड़ी सी डिस्क्राइब करके बता दी है। और साथ में ये बोला गया है कि अपना जो वेबसाइट है रेगुलर विजिट करते रहें जिसका भी पेपर है, ठीक है। बहुत ही सुपरफास्ट बिल्कुल कह सकते हैं, आज तक इस तरह से भर्ती मैंने नहीं देखी थी सच बताऊं तो, कि एक सप्ताह के अंदर ही फार्म भर दिए गए और अगले सप्ताह एग्ज़ाम लेना शुरू कर दिया गया था, उसे अगले सप्ताह फिर दूसरा एग्ज़ाम हो गया। अगर ये भर्ती अपने रेगुलर प्रोसेस पर चलती तो डेफिनेटली अब तक कई महीने की सैलरी बच्चे ले चुके होते, ज्वाइनिंग हो चुकी होती, सब कुछ हो चुका होता। इतनी फास्ट सर्विस थी ये, इतनी तेज़ गति से भर्ती होने जा रही थी ये दोस्तों, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी खबर है, पॉजिटिव खबर है। काफ़ी आसान इसका एग्ज़ाम था, मैंने इसका जो पेपर आया था काफ़ी साथियों से एक डिस्कस किया था, तो बहुत ज़्यादा आसान था। अपनी तैयारी कीजिए अच्छे से और अपने तैयारी के साथ साथ अपने सजग रहिए। जैसे ही आपके admit card आए अपना सब भी अपना हम, हम भी अपने आपको वैसे डाल देंगे वीडियो बनाकर, लेकिन आप भी सजग रहिए और अपना तैयारी में लगातार बनाए रखिए दोस्तों, ठीक है। तो ये बड़ी खबर थी, अच्छी खबर थी, उम्मीद आप लोगों को पसंद आएगी। अगर आप भी चाहते हैं सभी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे, एग्जाम से रिलेटेड, किसी भी प्रकार की भर्ती से रिलेटेड हो चाहे या सक्षम योजना से रिलेटेड, सब प्रकार की अर्जेंट खबरें हम समय पर आपको चैनल पर देते रहते हैं। इसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.